हाई क्लास 10 केम चुमरी जान मस्त मरमा प्लीज लेक्मी डो इन दो कॉमेंट सेक्शन और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम 28 ओफ नवंबर से स्टार्ट हो रहे टर्म ओन एक्जाम के बारे में बात करने वाले हैं जी हाँ क्लास 10 के सभी साम्बल वेपर बोड ने रिलीस कर दिये हैं अगर आपने साम्बल वेपर देख लिये हैं तो the best है आप साम्बल वेपर को CBFC की ओफिशल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो इवन इस वीडियो के description box में मैंने English के साम्बल वेपर और उसके answer seat की link दे रखी है उस पर भी click करके आप अपने phone में safe कर सकते हो आज के इस वीडियो में हम English के साम्बल वेपर को जो officially बोड ने release करा है उसको solve करने वाले देखो यार कई YouTubers में already ऐसे वीडियो बना रखे हैं English के साम्बल वेपर को solve करके बट उन्होंने direct answer बता रखा है Now what we gonna study in this particular video हम approach सीखेंगे क्योंकि आपके exam में this is only the sample paper जो आज हम solve करने वाले हैं ये केवल sample paper है आपके exam में questions different होंगे variety यहीं होगी तो आपको ये सीखना जरूरी है कि भाई ऐसे questions को करेंगे कैसे tricks क्या है तरीका क्या है मेरे तरीके से question paper solve करो चुटिकलियों में करोगे और बहुत मजा आने वाला है So let's get started with this video Hey hi everyone this is your host and mentor Priem Pandey welcoming you all to another exciting video on your favorite platform educational hikes सुरू करे Hi, welcome to computer screen English language and literature जिसका code number 184 ये sample question paper term 1 exam के लिए release किया गया है Class 10th के लिए 28th of November से आपका term 1 exam start है और latest sample question paper CBSC ने अपने official website पर upload कर दिया है ये वही sample paper है CBSC sample paper इसलिए release करती है ताकि वो आपको पहले ही बता सके कि exam में इस बार के exam में कैसे questions आ रहे है ठीक है आपने इन questions को देख लिया होगा क्योंकि ये question paper पहली ही release कर दिया था इन्होंने कुछ दिन पहली ही release कर दिया था आपने कई YouTubers को देखा होगा कि उन्होंने solve करके दिखा दिया मैं क्या बताने वाला हूँ इस वीडियो में आपको मैं ये दिखाऊंगा कि भाई इस तरीके की questions अब दोको same questions तो आपके exam में आएंगे नहीं इन तरीके की questions को आप कैसे solve कर सकते हो वो question आपको आता है नहीं आता doesn't matter English का question paper के बल common sense पो depend होता है और मैं आपको दिखाऊंगा life proof दिखाऊंगा common sense का use करके आप कैसे solve कर सकते हो इस question paper को ठीक है एक चीज़ तो यहां से clear है कि आपका जो term on exam होने वाल है उसमें हर subject में आपको one and half hours मिलेंगे लगभग 90 minutes 40 marks का ये पूरा paper होने वाल है paper pattern इस बार change है इसलिए instructions पढ़ लो ये पूरा paper ये जो sample question paper है या आपका जो term on exam में paper आएगा वो तीन अलग-अलग sections में divided होगा पहले sections में आप reading यानि unseen passage करोगे section B में आप writing यानि लेटर बेटर लिखना grammar के कुछ questions करोगे सब multiple choice questions है ये और ये section A and B दोनो multiple choice questions है लेकिन literature में आपको लिखना है total आपको 50 questions मिलेंगे इस बार ठीक है section A में 14 questions section B में आपको 10 questions करने हैं section C में आपको 26 total of 50 questions आपको इस sample question paper में या term one के exam में देखने को मिलेंगे अब देखो आप reading वाले passage को करने का क्या तरीका है इनके लिए ना आपको passage को पढ़ने के जरूरती चे नहीं है क्या करना है आपको सीधा question पराना है जी हां क्या बता रहे हो भाईया सीधा question बिना passage पढ़े बिल्कुल यार देखो करते कैसे है इने ठीक है एक बार यहां पर थोड़ा ध्यान से पढ़ लेना कि आपको केवल 8 questions करने हैं दिए आपको total 10 questions होंगे मतलब 10 में से आपको 8 questions करने दो नहीं भी आते तब भी चल जाएंगे आप छोड़ सकते हो ठीक है आपको क्या करना है देखो भी या simple सा एक तरीका मैं बता रहा हूं unseen passage को करने का क्या तरीका है जो पहले question का answer मिलेगा ना वो केवल पैरा नमबर 1 में मिलेगा नीचे मत ढूणना जो first paragraph है उसी में आपको पहले question के answer मिल जाएगा दूसरे question के answer आपको पैरा नमबर 2 में मिलेगा मतलब यह कोई भी unseen passage आए पहले question के answer केवल first paragraph में ढूणना second question के जो answer है वो second paragraph में ढूणना देखो यहाँ पर paragraph दी है ना भाई तो पह question उसार what from the following is the greatest lesson being taught by nature अब देखो lesson यहाँ पर तुम एक word पिक कर लो greatest lesson अभी यही word धुड़ो उपर paragraph नमबर 1 में धुड़ना है मैंने बताया था question नमबर 1 के जो answer है वो paragraph नमबर 1 में मिलेगा great lesson great lesson यह देखो मिल गया question पूछा था कि भाई nature हमें क्या सिखाती है तो देखो यहाँ पर लिखा गया है कि the greatest lesson that she teaches us is to maintain an equilibrium in life हमें अपनी जीवन में पूरा balance बना कर चलना चाहिए मतलब क्या है मतलब यह है कि हम चाहे खुसी हो चाहे हमें दुखी हो चाहे हमें डर लग रहा हो हम एक ही तरीके से उ प्रेसर को हमें हैंडल करना चाहिए मतलब हमें अपनी जीवन में क्या बनाना चाहिए हमें एक balance बनाना चाहिए ठीक है चलो तो option देखते हैं देखते हैं कौन सा सही होने वाल है तो इसका मतलब क्या हुआ the greatest lesson being taught कौन सा लेशन पढ़ाया nature ने हमें balanced in our emotion जी हां चाहे हम बह गया कि नहीं पहले paragraph में बिल्कुल मिल गया मेरी बान ए वाला इसका जो option है यह बिल्कुल correct होगा now let's move to the second question question में 2 की बात करते हैं यह question थोड़ा सा different है कैसे different है क्योंकि भाई यह question का answer आप passage पढ़के नहीं कर सकते हो ठीक है देखो करना क्या है आपको मैंने बताया था कि question number two का answer कहा मिलेगा paragraph number two में मिलेगा ठीक है देखो करना क्या है इसमें इसमें आपको एक option चूज करना है इन चारों में से जो इन दोनों की बीच की हो रही जो बात्चित है उसको complete करता है ठीक है paragraph number two को हम पढ़ेंगे यह सीखेंगे कि paragraph number two में हमें क्या बताया गया है और वही इस ब्लैंक में भर देंगे या इस option को चूज कर देंगे जो paragraph number two में हमें सिखाया गया होगा सबके पहले हम paragraph number two को पढ़ते हैं और देखते हैं कि paragraph number two में बात किस चीज की गई है ठीक है कह रहा है कि बाई जैसे जैसे समय बीचता है एक छोटा सा पेड एक बड़े पेड मे convert हो जाता है बदल जाता है something so tiny कोई पेड जो कभी बहुत चोटा था बहुत मुलायम था आज वो दीरे दीरे बड़ा हो गया है एक strong पेड में convert हो गया है और लोगों को support भी कर रहा है लोगों को चाया दे रहा है लोगों को full full दे रहा है no matter how tall it grows इस बास के कोई फरक नहीं पड़ता कि पेड कितना भी बड़ा हो जाए how much it may flourish ये पेड कितना भी ज़धा फल इस बात से कोई मतलब नहीं है, ये पेड कितने भी जानवर, कितने भी पक्छियों को खाना खिला रहा है, इस बात से कोई मतलब नहीं है, क्यों? क्योंकि भाई इस पेड की जड़ होते हैं, पेड कितना भी बड़ा हो जाए, उसके जो रूट्स होते हैं, वो अभी भी मजब पूती से मिट्टी के अंदर की दबे होते हैं और यही चीज हमें नेचर से सीखना है क्या सीखना है तो की पार से ग्राउंडेट मतलब हमें अपने पैर को जमीन पर रखना चाहिए हमें दादा उड़ना नहीं चाहिए respect and embarrass our roots जिनकी वज़ा से हम successful हुए हैं उनकी respect करनी चाहिए उनका धन्यवाद अदा करना चाहिए हमें and give something back to those humble beginnings that nurtured us into who we are हमें नीचर से क्या सीखनी को मिलता है हमें ये सीखनी को मिलता है कि भाई हम चाहें कितने भी बड़े हो जाए हमें कभी जिस इनसान या जिस लोगों की वज़ें से हम successful हुए हैं उन्हें कभी नहीं भूलना चाहिए हम जहां से अपनी जर्नी स्टार्ट की है जो हमारा origin है जहां से हम निकले हैं, उसे हमें कभी भी नहीं भूलना चाहिए, ठीक है, तो यही चीज हमें paragraph number two में सिखाई गई है, और यही चीज हमें इस blank में भरनी है, ठीक है, question में क्या है, देखो, Jay और Sid के बीच में बातचीत हो रही है, Jay कहता है, कि I have done well for myself in this school, मैंने इस school में अपने लिए बहुत कुछ किया है, मैंने बहुत कुछ सिखा इस school में, I am the best they have, इस school में सबसे अच्छा बच्चा मैं हूँ, और मेरा admission कहीं भी हो सकता है, यह Jay कहता है, ठीक है, अब Sid कहता है, कि ह भाई, मैं मानता हूँ, इसके लिए congratulations, आपको बधाई कि आप इतने अच्छे student हो, इस school के, लेकिन याद रखना, क्या याद रखना, वही याद रखना, जो मैंने आपको सिखाया है, कि भाई, कभी भी अपने journey के starting को मत भूलना, ठीक है, चलो, become strong, नहीं, strong बनने को नहीं है, kind बनने को भी नहीं बोल रहा है, C वाला option बिल्कुल correct होगा, respect the origins from where we have grown, मतलब जहां से हम बड़े हुए हैं, हमें उन चीजों को नहीं भूलना चाहिए, उस इंसान को नहीं भूलना चाहिए, जिसकी वज़े से हम successful हुए हैं, ठीक है, तो हमारा second question का answer C वाला होगा, let's move to the question number 3, मैंने जैसा आपको बताया है यार कि question number 2 का answer कहां मिला, paragraph number 2 में, question number 3 का answer कहां मिलेगा, paragraph number 3 में, बाकी मत पढ़ना time waste होगा, ठीक है, चलो, question number 3 क्या पूछ रहा है, कह रहा है कि choose the option that best conveys the message, I am because we are, पहले देखते हैं paragraph number 3 में, यह line कहां use की गई है, तब ही हमें पता चल मतलब क्या है, ठीक है, पहले देखो, I am because we are कहां है, third paragraph में, यह देखो, I am because we are, इसका मतलब यह है, कि आज हम हैं, क्यूंकि तुम सभी लोगों, मतलब हम एक दूसरे पर dependent हैना यार, हम जानवरों पर dependent हैं, गर जानवर नहीं रहते, तो हमारे बहुत सारे काम नहीं हो पाते और शायद हम जिन्दा नहीं रहा पाते, पेड़ पौधे ना होते हैं, तो हम जिन्दा नहीं हो पाते हैं, क्यूंकि पेड़ पौधों से हमें खाना मिलता है, तो इस line का मतलब क्या है, कि आज मैं हूँ, क्यूंकि हम सभी हैं, मतलब हम सभी एक दूसरे के लिए important है, we are dependent on each other, इसका मतलब यही तो हुआ ना, बिल्कुल यही हुआ, अब देखो, question number 3 के answer में, option में, choose करते हैं, देखो, dependent वाला है, क्या, tigers are dependent on antelope, नहीं, यह तो example दिया है, कि जो tigers है, वो अपने सिकार के लिए antelope मतलब, गीदर उर्दर पर depend होते हैं, जो गीदर होता है, वो tiger पर depend ह होता है, तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि everyone is dependent on each other, यही तो हमें बताना चाह रहा है ना, कि आज मैं हूँ, क्योंकि हम सब हैं, हम सब क्या है, एक दूसरे की dependent है, एक दूसरे पर आसरित है, अगर paid नहीं रहेगा, तो इंसान नहीं रहेगे, इंसान नहीं रहेगा तो पेड नहीं रहेगा, got it, चालो, आगे चलते हैं अपने question number 4 पर, question number 4 क्या कह रहा है, कह रहा है कि what qualities do the birds, देखो question number 4 का answer कहां मिलेगा, हमें paragraph number 4 में, जैसा जैसा बोल रहा हूं, बिल्कुल वैसा ही करना time बचेगा, question number 3 का answer तुमने कहां ढूड़ा, paragraph number 3 में, question number 4 का answer पहले अब हमें देखते हैं कि कौन सी quality की बात हो रही है, paragraph number 4 पर चलते है, paragraph number 4, where is it, where is it, yeah, this is paragraph number 4, थोड़ा पढ़ते हैं, I wonder if you have noticed that when birds or squirrels see a predator, तुमने देखा होगा, कि जब गभी भी पक्छिया न, किसी सिकारी को देखती हैं, तो वो क्या करती हैं, वो एक अजीब सी ये चिलाती हैं, सिकारी चाहता तो उन्हें मार भी सकता है, मतलब ये पक्छिया अपने जिंदगी को खत्रे में डाल कर दूसरों की जिंदगी को बचाती हैं, many animals like the salmon usually die after they spawn, but this does not stop them, मतलब बहुत सारी जानवर जैसे salmon हो गया, वो क्या करते हैं, वो दूसरों के लिए spawn करने के बाद मर जाते हैं, ठीक है, मतलब जानवर और पत्थियां क्या करते हैं, वो दूसरों के लिए dedicated होते हैं, वो दूसरों के लिए अपनी जान भी दे देते हैं, one life extinguished for the betterment of others is a small price to pay, अगर आप अपनी जिंदगी दे कर भी दूसरों की जिंदगी को सुख में बना रहे है तो आपनी बहुत कम कीमत में उसको खुसी दे दी, ठीक है, तो मतलब ये बहुत अच्छा काम है, चलो तो हमें क्या सीखना चाहिए, स्क्वेरल और बर्ट से, कि भाई, अपने जिंदगी को डैंजर में रख कर हम दूसरों की जिंदगी को बचाएं, उन्हें हम खुसी दे ठीक है, चलो, अप क्वेशन नमर 4 के एंसर को करते हैं, देखते हैं भाई, इसमें क्या-क्या ओप्शन में दिया गया है, अप्जरवेशन स्किल और इलर्टनेस, मतलब हमें पक्षियों से क्या सीखना चाहिए, हमें अलर्ट होना, नहीं, हमें पक्षियों से क्या सीखना अपनी परवा किये बिना दूसरों की मदद करना यही हमें पक्छियां और स्वेरल्स सिखाती है समझ में आए question number 4 बिल्कुल समझ में आगया होगा question number 5 की बात किरते है क्या कह रहा है कह रहा है कि भाई select the option with the underlined words that can easily, suitably replace lurking paragraph number 4 की बात हो रही है paragraph number 4 में एक word है lurking ठीक है lurking का मतलब क्या है और lurking की जगह पर कौन सा word use हो सकता है मैं आपको बता दू यार lurking का मतलब क्या होता है अगर आप कहीं छुप कर किसी का इंतजार करते हो कोई illegal काम करने के लिए ठीक कोई illegal काम करने के लिए इंतजार करते हैं सिकार का छुपते हैं तो वो lurking कर रहे हैं जैसे आप ही मालो आपकी किससे लडाई हो गई आप छुपे हो उस इंसान को मारनी के लिए तो आप क्या कर रहे हो आप लर्क कर रहे हो ठीक है तो lurking का मतलब क्या हुआ wondering aimlessly इधर उधर घूमना नहीं remaining hidden जी हाँ बी वाला option बिल्कुल correct होगा कि भाया lurking का मतलब होता है छुपे रहना ठीक है lurking का मतलब छुपे रहना किसी का इंतजार करना ताकि वो आए और आप उसके साथ कुछ गलत काम कर सको ठीक है कर रहा था वो गलत काम कर रहा था इसलिए lurking की जगा पर हम remaining hidden भी कर सकते हैं समझ में आया lurking का मतलब यादरे का न चालो question number 6 की बात करते है question number 6 की बात करते है question number 6 कह रहा है कि भाई आप potmanteew words देखो एक अजीब तरीके का word होता है जिनको हम potmanteew words कहते हैं यह कौन से words होते हैं आपने एक word सुना होगा है smog आपको पता होना चाहिए smog दो words से मिलकर बना है smoke और fog ठीक है अब देखो ऐसे words को जो दो words की combination से बनते हैं उनको हम potmanteew कहते हैं आपको क्या करना है paragraph number 6 में एक potmanteew word का use हुआ है वो कौन सा word है A, B, C, D पहले तो यह देखते हैं कि इन चारों में से कौन सा word paragraph number 6 में आया है ठीक है co-existence workaholic, full grown और florist paragraph number 6 कहा है फड़ा फट देखते है paragraph number 6 paragraph number 6 देख रहो 6th question का answer हमें कहां मिला paragraph number 6 मिला चाला पहला graph number 6 कहा है कहा है कहा है कहा है बाइस बिल्कुल यहां पर है हमें क्या है यहां पर कोई word मिलता है उन चारों में से ना co-existence मिल रहा है workaholic मिल गया मतलब हमें क्या करना है यही word है जो potmanteew word है paragraph number 6 में सिर्फ यही word to use हुआ है उन चारों में से ठीक है तो हमारा workaholic क्या हो गया यह pontmanteew word हो गया B option is बिल्कुल correct वाला option 7th question की बात करते है select the qualities from paragraph number 3 that the author want us to imbibe आपको क्या करना है paragraph number 3 को पढ़ना है और यह बताना है कि author हमें nature से कौन सी qualities सीखनी के लिए बोल रहा है ठीक है अब paragraph number 3 की बात करते है photograph paragraph number 3 को पढ़ते हैं और देखते हैं कौन कौन सी quality की बात की गई है आप बिल्कुल unseen passage की question को न ऐसे ही कर सकते हो time कम लग रहा है मेरी जान मैं तुम्हें समझा रहा हूँ तुम्हें किवल करना है exam में मुश्किल से 5 से 7 मिरण में कर ले जाओगे paragraph number 3 then there is a message of peaceful existence I am because we are nature provides every creature a chance to exit कह रहा है कि भाई हर इंसान या हर जानवर या हर पेड़ पौधे को ये nature मौका देता है कि वो जिंदा रह सके धरती पर however the existence of one creature or being depends on the existence of other लेकिन ये बात अलग है कि हम एक दूसरे जो हम इंसान पेड़ पौधों पे डिपेंड है पेड़ पौधे हमारे लिए dependent है मतलब हमारे लिए अगर हम इंसान नहीं रहेंगे तो पेड़ पौधे मुर्जा जाएंगे उन्हें पानी कौन देगा उन्हें carbon dioxide कौन देगा खाना बनानी के लिए ठीक है मतलब हम एक दूसरे के लिए क्या है dependent है हम एक दूसरे पर आधारित है जैसे एक example दिया है कि जो tiger होता है वो antelope को खा जाता है गीदड को खा जाता है और antelope के बिना tiger जिन्दा नहीं रहे सकता antelope ना हो तो tiger खाएगा क्या और बिल्कुल वैसे ही tiger की बिना antelopes की संख्या बहुत जादा हो जाएगी और वो भुखमरी के सिकार हो जाएगे और मर जाएगे मतलब tiger ना रहे तब भी antelope जिन्दा नहीं रह सकते और टाइकर रहे तब भी एंटलोप जिंदा नहीं हो सकते मतलब यह एक दूसरे ही पर क्या है? dependent है चालो, तो हमने कौन-कौन सी qualities सीखी paragraph number 3 से अब देखो यार, यह जो question होता है जिसमें आपको बताना पड़ता है कि paragraph में कौन-कौन सी qualities की बात की गई है वहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि क्या nature हमें सिखाता है कि हम जैसे हैं वैसे accept कर लिया जाए बिल्कुल, हमें अपने आपको कभी भी कम नहीं समझना चाहिए हर एक इंसान, जानवर पेड़ पौधों का अपना अलग importance होता है, तो acceptive हो गया, तो देखो first किसमें किसमें है, इसमें है और इसमें है ये दोनों option नहीं होगा, ठीक है अब देखो, passionate तो बिल्कुल नहीं होगा emotional, क्या हमें emotional होना चाहिए नहीं, emotional की भी बात नहीं हो रही है क्या हमें resilient होना चाहिए resilient का मतलब हमें हमें चाहिए जितना बड़ा भी चोट लग जाए हमें उस चोट से उभरना आना चाहिए बिल्कुल, हमें resilient होना चाहिए मतलब 1, 4 और 5 C वाला option हमारा बिल्कुल correct है, perceptive का मतलब होता है भाई, की दूर की सोच रखना ठीक है, चलो, acceptive resilient और perceptive, ये तीन qualities हमें paragraph number 3 से सिखाया जा रहा है हमें आपको याद होगा कि 10 में से केवल 8 questions करने, this is the 8th question, which of the following is sown by the changing of seasons, मतलब बदलती हुए मौसम हमें क्या सिखाते है ठीक है, अब देखो, बदलती seasons की बात कहां हुई है, paragraph में तब तो हमें पता चलेगा ना चलो, paragraph में season की बात कहां हुई है, ये देखो, autumn season की बात हो रही है ना, यहां पर, देखो, कह रहा है कि the snow melts in the warmth of spring मतलब जैसे गर्मियों का मौसम आता है बर्फ पिघल जाते है, ठीक है autumn season में क्या होता है leaps edge into sets of gold only to be buried in the cold grave of winter मतलब autumn season में क्या होता है कि जो पतियां होती है, जो नीचे गीरी रहती है वो winter season में आते आते खतम हो जाती है, मतलब मौसम बदलते हैं, इस से हमें क्या सीखने को मिलता है, हमें ये सीखने को मिलता है कि no matter what grief may break your heart, nature teaches us that life goes on, कुछ भी हो जा तुमारी जिन्दगी में, तुमारी जिन्दगी चलती रहेगी, मतलब बदलाओ ही, इस दुनिया का एक मात्र नियम है ये देखो, nothing last forever, बिलकुल, मतलब कोई भी चीज, लंबे समय तक नहीं रह सकती आपके पास, वो हमेशा आपका जो जीवन है, वो बदलता रहता है nothing last forever, कोई भी चीज आपके साथ जिन्दगी भर नहीं रहती है तो यही चीज तो हमें सिखाता है, मतलब मौसम बदल जाते हैं, गर्मी के बाद, थंडी थंडी के बाद, बरसात, मतलब कोई भी मौसम, हर season में हमारे साथ नहीं रह सकता, ठीक है तो 8 questions हमने इस particular question number 1 वाले unseen passes से कर लिया है, हाई glass 10th and 12th, आपके term on के exam बहुत जादा नस्दीक है and I hope कि your preparation is going too good लेकिन आम को मैं बता दू, maximum बच्चों को यह पता होगा कि इस बार का जो paper pattern है, वो नए MCQ pattern से आ रहा है, मतलब paper pattern पूरी तरीके से change हो चुका है, तो क्या आपको नहीं लगता कि exam में बैटने से पहले हमें paper pattern जान लेना चाहिए, एक बार actual में, एक practice test दे देना चाहिए कि हमारे exam term on का जो आएगा, एकदम ऐसे ही कोई practice test मिल जा है, जिसको हम कर दें, बिल्कुल आपके इसी तरीकी के preparation करवाने के लिए, और अगर आपके preparation में कोई doubt भी आता है ना, उस doubt को solve कर आने गए, आपके लेकर आया है comprehensive exam package, इस package में अगर आपको कोई doubt होता है तो आप ask a doubt, अनिकेडमी का नया feature है, वहाँ से आप 24 गंटे सातो दिन अपने doubt को free में clear कर सकते हो इसके अलावा, अगर आपको come on exam का जो paper pattern होने वाला है उस pattern से familiar होना है exam में बैटने से पहली exam की feel लेनी है तो आनिकेडमी का mock test दो आनिकेडमी mock test करा रही है आखरी mock test 20th नौवंबर यानि परसों से लेकर 23rd नौवंबर तक चलने वाली है अभी मैं आपको subjects बता देना हूँ आप ये creative देख रहे हो इसमें आपको दिख रहा है science हमारा 20th नौवंबर को है हमारा math 21st नौवंबर को है ऐसे ही class 12th का है तो आप 5 बजे से लेकर 6 बजे यानि देड़ घंटे की बीच में ये mock test दे सकते हो और अगर आपको कोई doubt आता है तो आप Unicademy के ask a doubt feature से पूर सकते हो ठीक है Unicademy ask a doubt feature की बात कर लेते हैं आपके preparation के time अगर आपको किसी question में दिक्कत होती है तो आपको करना क्या है सीधा Unicademy का learning application open करना है वहाँ पर एक feature है AAD यानि ask a doubt feature आपको अपने question की picture लेनी है picture लेके आपको upload कर देना है upload करती है आपसे पूछा जाएगा कि भाई ये जो question है कौन से subject का है subject select करो आपको 24 गंटे 7 दिन आपके doubts को clear करवाया जाता है and one thing more अगर आप Unicademy ask a doubt feature के लिए दस doubts पूछते हो तो आपको Unicademy का subscription 15 दिन के लिए free में मिलता है और ये आपको किसे भी class ले 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, IT, J, E, NEED किसी भी चीट, किसी भी category के लिए आप अगर Unicademy ask a doubt से 10 doubt पूछते हो आपको 15 दिन का subscription free में मिलता है तो इंतजार के इस बात का कर रहे हो यार अपने preparation को next level पर ले जाओ mock test के लिए enrollment जरूर दो क्योंकि ये free है आपको description box में link मिल जाएगी आप वहाँ पर जाकर mock test के लिए enroll कर सकते हो जो class 10 के लिए 20 और 21st of normal को होने वाल है इसका नाम अगर आपको preparation करते हुए कोई doubt भी आता है तो आप Unicademy के ask a doubt feature का use करके अपने doubts को clear कर सकते हो आप Unicademy से किस भी तरीकर का subscription ले रहे हो तो मेरे subscription code P.R.E.M. का use करें इससे आपको 10% flat discount मिल जाता है किसी भी course के purchasing में So go and grab it now Now moving to the second question of unseen passage यह हमारे reading section के दूसरा question है और यह भी हमारा passage ही है बट यह पहले वाले से अलग है यह हमारा fact based passage है मतलब क्या है? मतलब इसमें हमें अपना दिमाग तो लगाना इच नहीं है बस facts ढूडने है passage में से correct option चूज करना है second passage आसानी से कर ले जाओगे ठीक है? चलो अराम से करते हैं भाई हमारा वही तरीका, पुराना वहला तरीका क्या? पहले question, then passage ठीक है? पहले question के answer कहा मिलेगा हमें? पहले passage में दूसरे question के answer कहा मिलेगा? second para में ठीक है, pattern यहीं चलेगा चलो, question number 11 क्या कहता है? this is the first question of second passage the purpose of research by publishers association was to study the DAS अब यह ढूड़ना है कि publisher association कहां लिखा है? कह रहा है कि publisher association का क्या purpose था? क्या उद्देश से था? ठीक है? चलो, अब यह हम देखते हैं क्या उद्देश से था? यह पहले passage में मिलने वाला है हमें, पहले paragraph में मिलने वाला है research from the publishers association has shown that films based on books take 44% more at the box office revenue जो publishers association थे ना उन्होंने study किया कि भाई, जो films books के उपर बनाई जाती हैं वो 44% जादा लोग देखती हैं उसकी revenue, मतलब उससे कमाई भी जादा होती है ठीक है? the report explores what impact a book has when adopted for film and TV कह रहा है कि भाई, अगर कोई भी book के ऊपर, कोई film बन रही है तो उस book पर क्या प्रभाव पड़ता है? यह publisher associations ने research किया था ठीक है? तो आम में बस यही बताना है इनका purpose यह था कि book और film के बीच में क्या connection है यह पता लगाना ठीक है? कितनी important है books film के लिए या film कितनी important है book के लिए इन दोनों का connection पता लगानी के लिए publisher association ने study करी थी ठीक है? चलो अब option देखते है हमारा first का question का option क्या क्या दिया है? यह दिया है कि variety in films and tv shows नहीं, variety नहीं देखना है हमें impact of films on book नहीं, अगर यहाँ पर impact of books on film होता न तो यह option correct होता है तो यह तो होगा नहीं, choice of books for film making यह भी नहीं होगा connect between books and film book और film की बीच में क्या connection है? यह दूसरे के लिए कितने important है यह पता लगाने के लिए Publishers Association ने research किया था Now question number 12 और इस particular passage का question number 2 आपको क्या करना है? Select the option that is true for the two statements given below आपको in options में से choose करना है जो in दोनो statements को justify कर रहा हो दोनो statement क्या लिखा गया है? दोनो लिखा गया है कि भाई, the revenue generated at the box office have increased के रहा है कि भाई, जो आजकल movies से कमाई हो रही है, वो धीरे-धीरे बढ़ गई है, क्यों बढ़ गई है? majority of the top films in the UK are based on published material, क्यों बढ़ गई है? क्योंकि जादा तर जो अमेरिका में filmें बनती है न, वो books के उपर बनती है, और इसी कारण से, यही reason है कि हमारा जो revenue है, वो increase हो गया है, ठीक है? तो हम क्या बोलते हैं? हम बोलेंगे, one is the result of two, मतलब यह जो revenue generate क्यों हुई? क्योंकि UK में जादा तर films books पर बनाई जाती है, और इसी का result है कि revenue पैसा जादा मिल रहा है, ठीक है? समझ में आया, तो हमारा ए वाला option बिलकुल correct होने वाला है, now let's move to the third question, हमारा thirteenth question, यानि इस passage का ते रहवा question, क्या कह रहा है? कह रहा है कि select the option that gives the correct meaning of the following statement, यह statement है अब पहली यह statement हम देखेंगे है कहाँ पर, फिर तो उसका मतलब बता सकते हो, कह रहा है कि the sales of the book in 2017 alone accounted for 23%, कह रहा है कि 2017 में कितने percent जादा books भी की? 23% और यह किस के मुकाबले जादा भी की? 1992 के पहले जितने books भी रही थी, उसके मुकाबले 2017 में जब इस book पर film बनाई गई गई ना, तो यह book जादा भी की ठीक है, 23% और बिक गई यह book, अब आपको इसी का मतलब बताना है, ठीक है, चलो, हम एक एकर के options को देखते हैं, हमारा पहला option है कि भाई, there were 23% higher sales in 2017, चलो, यहां तक तो सही है, than previous years, नहीं, previous year की बात नहीं होती है previous का मतलब क्या होता है, 2017 2017 की बात हो रही है, तो इसका previous year 2016 होता है, यहां पर बात हो रही है, 1992 के पहले की, तो 1992 2017 का previous year नहीं कहलाएगा ठीक है, तो पहला वाला तो बिल्कुल नहीं होगा दूसरा, a measure chunk of sales, happened in 2017, हाँ, बिल्कुल यह कह सकते हैं क्यों कह सकते हैं, हम यह कह सकते हैं कि 2017 में इतनी बुक्स बिकी, जितनी पहले कभी नहीं बिकी थी, मतलब जादा तर बुक्स 2017 में बिकी हैं ठीक है, C वाला option the sales were limited, limited नहीं है जादा होई है न, 23% जादा बिकी है बुक तो limited, यह तो negative word हो गया न, तो आएगा नहीं, there were very few books नहीं, कम बुक्स नहीं भी कि भाई 23% बहु जादा होता है तो इसका correct option क्या होगा हमारा B वाला, let's move to our 14th question और इस passage का 4th question, according to the research, the films based on books have greater success because, के रहाए कि भाई एक research ने बताया है कि जो film, book की ऊपर बनाई जाती है, वो जादा तर चलती है box office पर, उन्हें लोग जादा देखते हैं, जादा पसंद करते हैं ऐसा क्यूं होता है, अब हम यह देखेंगे कि भाई, यह line कहां लिखा है, तब तो हमें पता चलेगा न, ऐसा क्यूं होता है, देखो film based on books, अब यह line ढूड़ो कहां पर है, film based on books film based on books, यह देखो हाँ, यहाँ पर है गी नहीं है देखो, the research, एक research हुई है, जिसने बताया है कि adopted films tend to perform better, मतलब जो books के ऊपर film लिखी गई है, वो जादा अच्छे से box office पर चलती है, क्यों reason क्या है, films can leverage the popularity of well known books, मतलब भाई जैसे for example, Half Girlfriend यह चेतन भगत की एक book है, चेतन भगत की एक book है, Half Girlfriend ठीक है, अब भाई, इस book को काफी लोग पसंद कर रहे हैं, तो जब इस book पर film बनेगी, तो यह लोग इस film को देखेंगे की नहीं देखेंगे, मतलब इस book के popularity का use करके, यह film box office पर अच्छी कमाई कर रही है, यह book already famous है ठीक है, अरजुन कपूर और सद्धा कपूर ने movie बना दी थी Half Girlfriend, ठीक है Half Girlfriend यह चेतन भगत की book है और यही बुक पर movie बना दिया, Half Girlfriend जो बहुत चली, box office इस पर super hit रही थी, ठीक है तो कारण क्या है, हमसे क्या पूछ रहा था हमसे चौथा question क्या पूछ रहा था यही तो पूछ रहा था न, कि भई, जो books के उपर film बनाई गई है वो ज़्यादा तर successful क्यों है क्योंकि जो books के audience है वो film देखने जाते है देखो, people like to see the character from the book, नहीं, ये कारण नहीं है the film get the advantage of the fame of books, बिल्कुल, भाई, books पहले से ही famous हैं, और उन्हीं books पर अगर movie बना दी जाए तो भाई, उस movie को सभी लोग देखेंगे, जो इस book को पढ़ चुके हैं, मतलब films को फायदा मिलता है, जो लोग book पढ़ चुके हैं, जिने book अच्छी लगी है वो लोग आते हैं movie देखने, ठीक है तो ये B वाला option हमारा बिल्कुल correct होगा, now, question number 15, यानि इस passage का fifth question, क्या कहता है, कि select the option, listing what the given sentence refers to अब ये sentence है, इस sentence का क्या मतलब है, और इस मतलब से कौन सा option सही है, ये बताना है films adopted from books also tend to have richer, more fully developed story to draw on क्या रहा है कि भाई, जो normal movies होती है, उनमें कहीं न कहीं जो ending होती है, वो छूट जाती है लेकिन जो film book पर बनाई जाती है उसकी जो ending होती है, वो पूरे book की तरीके से होती है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ, कि the plot and the storyline of such films are better, बिल्कुल मतलब पूरी story अच्छी होती है, क्योंकि वो book के ऊपर लिखी गई है, the characters are likely to be more vivid मतलब जो characters है, जो book में character है, एकदम who बहू, film में character दिखाया गया है, ठीक है, तो ये दोनों option बिल्कुल सही होगा, one or two, देखो one or two, सास में किस में आया है, हमें तीसरा वाले ढूनने की जरुट ही नहीं पड़ेगी, one or two, one or two, oh my god, इन दोनों में आया है, C और D में में आया है, अब आपको ये पता लगाना है, फिप्त और फोर्थ में कौन सा सही है, ठीक है, फिप्त और फोर्थ देखते हैं, फोर्थ देखते हैं, the setting and costumes are adopted from the book गलत है, the making of such films required, नहीं ये गलत है, ये वाला सही है, ठीक है, जरूरी नहीं है कि book के ऊपर जो film बनाई जाए, उसका दूसरा पार्ट, मतलब उसका sequel बनाया ही जाए, ये जरूरी नहीं है, तो फिप्त वाला तो बिल्कुल नहीं होगा, हमारा first, second और fourth correct answer होगा, first, second and fourth, D option is बिल्कुल correct वाला option, आप अपने answer match कर सकते हो, मैंने नीचे इसी वीडियो की description box में answer sheet भी आपको दे रखी है, ठीक है now question number 16 को करते हैं, this is the sixth question of this passage, और पूरे question paper का 16 वा question, ये क्या कह रहा है, हमें आपको पता है ना, 8 में से 6 ही करने है, तो this is the sixth question, ठीक है ये last, इसके बाद passage reading section खतम, grammar करेंगे अपन on what from the following were the maximum TV serials in UK in the year 2017 based, कह रहा है कि भाई, अमेरिका में 2017 में कौन से topic पर जादा film में बनी थी क्या book पर जादा serials बनाये जा रहे थी, sorry film नहीं serial की बात हो रही है, कि भाई, अमेरिका में 2017 में किस topic पर जादा serials बनी है क्या किताबों की उपर, historical stories की उपर, original true stories की उपर, या previous films की उपर, तो पहली यह हमें देखना पड़ेगा, कि भाई 2017 में serial ठीक है, अमेरिका में 2017 में जितने भी serials बने हैं, वो किस पर based हैं, अभी आपको देखना पड़ेगा 2017 और serial याद रखो, यही, don't know what ढूड़ो याद देखो, तुम अपने आपको थोड़ा सा आसान मना सकते हो, passage के एक एक लाइन को पड़ने की जरूरत इच नहीं है भाई, अपन को, देखो, अपन ने देख लिया कि 2017 में serial की बात हो रही है, तो 2017 तो मिल गया, serial भी है क्या कहीं, इसको पड़ते हैं, शायद ही मिल जाए 14 of the 35 high-end series हाँ, serial तो है न, वहीं serial series एक ही चीज़ हो गया क्या रहा है कि भाई, जो अमेरिका में जो series, यानि serial produce किया गया है, 2017 में were based on books वो किस topic पर based है किताबों पर based है तो correct option क्या होगा, 16 वाले question का, अरे भाई ये जल्दी बताओ यार, कितना आसान question है जी हाँ, were based on books मतलब 2017 में अमेरिका में जितने भी serial बनाए गये थे वो जादा तर books पर based थे, यानि books से story ली गई थी, ठीक है आँ रहेंगे grammar and writing portion और ये हमारा section B है इस question paper का, section A की बिल्कुल section B भी, सभी तरीके multiple twice question contain करता है आपको grammar में भी MCQs मिलेंगे और writing section में भी MCQs गजप कर दिया, भाई CBSC ने writing section में तो आपको write ही नहीं करना, केवल MCQs करने है, ठीक है कैसे? दिखाता हूँ अभी, लेकिन सबसे पहले हम करेंगे grammar grammar का पहला question, आपको 6 questions दिये गए है grammar के, करना केवल 5 है, आपको 6 में से केवल 5 questions करना है, और यह जो questions है ना, यह grammar के सभी chapters से हैं आपके syllabus में जितने भी chapter है tenses, modals, determinants, articles reported speech subject verb agreement, इन सभी chapters से से यह questions पूछे गए हैं ठीक है, चालो, एक एक करके करेंगे question number 19, यानि की grammar portion का पहला question, the hospital board clearly mentioned that you dash smoke in the hospital, hospital में एक board लगा था, जिसमें साफ साफ लिखा था कि तुम hospital में cigarette नहीं पी सकते हो क्योंकि cigarette पीना सभी के लिए हानी कारक हो सकता है, ठीक है तो देखो भी या, अब इसका तुम्हें मतलब निकालना पड़ेगा, अगर ये model auxiliary का question है, models का ही तो question है ये सब models है अगर तुम्हें याद है तो तुम्हें दुरन पता चल जाएगा कि ये model का question है, अगर model का question exam में आता है, तो भाई sentence का मतलब जानना बहुत ज़रूरी है, देखो, यहाँ पर मतलब क्या है, यहाँ पर मतलब ये है कि hospital में हम cigarette पी नहीं सकते, पीना मना है अगर पीओगे, तो मार्क खाओगे ठीक है, तो compulsory है ना, यहाँ पर ये बात मानना, यहाँ पर compulsory है आपके लिए, जैसे आप पेट्रोल टंकी पर जाते हो वहाँ पर cigarette नहीं पी सकते, compulsory है आपके लिए, बिल्कुल ऐसे ही hospital में भी आप cigarette नहीं पी सकते, यह compulsory है, तो भाई, compulsion के लिए हम कौन सा model auxiliary use करते हैं, cannot का use करते हैं क्या, नहीं, cannot का use हम ability के लिए करते हैं, ठीक है अगर आप cigarette पीने में सक्चम ही नहीं हो, तब हम cannot का use कर सकते हैं, यहाँ पर आप सक्चम हो, आप cigarette पी सकते हो, लेकिन hospital में पीना मना है, ठीक है, तो भाई, जो चीज करना मना हो, इस बात को मानना तुम्हारे लिए एकदब compulsory है, तो compulsion के लिए हम must का use करते हैं, मेरी जान must का मतलब ये बात मानना जरूरी है, आपके पास कोई choice नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या use करेंगे, must not, cannot का use ability के लिए, must not का use, अगर कोई चीज compulsory हो करना compulsion हो, वहाँ पर हम must not का use करते हैं, need not का मतलब अगर किसी चीज को करने की जरूरत है आपको, ठीक है, तो आप need का use करोगे, might का use मतलब एकदम कम chances, might का मतलब होता है, शायद, ठीक है, जहाँ पर शायद का sense बने, आप होँ पर might का use कर सकते हैं, जैसे I might go to school today, सायद ही आज में school जाऊँ, समझ गया, चलो, question number 20 की बात करते हैं, this is the second question from grammar portion, और हमारा question number 20 ना, determiner से से हैं, चलो, क्या लिखा है, लिख रहा है कि भाई, there is never, there is petrol left, after Rahul uses the car, कह रहा है कि भाई, ये तो हो कि Rahul car चलाए, और थोड़ा बहुत petrol बच जाए, इदब पेट्रोल नहीं बसता, ठीक है, तो इसके लिए हम क्या use करेंगे, क्या हम much का use कर सकते हैं, there is never much petrol, क्या हम little का use कर सकते हैं, many का use कर सकते हैं, या a little का use कर सकते हैं, देखो, petrol क्या है, पेट्रोल क्या है, जब कभी भी determiners का question आए, मैंने अभी आपको बताया, modals का question आए, तो क्या करना है, मतलब समझना है, determiner का question आए, तो क्या करोगे, determiner का question आए ना भीया, सबसे पहले dash के बाद वाला word देख लो, कि ये countable है, या uncountable noun है, तो भाई, petrol को तो हम गिन नहीं सकते है, क्या तुम एक पेट्रोल दो पेट्रोल, तीन पेट्रोल गिन सकते हो, क्या नहीं गिन सकते ना, तो ये हमारा पेट्रोल क्या है, uncountable noun है, uncountable के लिए केवल हम much, little और a little का use करते हैं, many का use, countable noun उनके पहले होता है ठीक है तो हमारा correct केवल इनी तीन में से एक होगा और little और a little ना positive sentence में use होता है positive sentence में ये तो negative sentence है ना मेरे भाई never का use हुआ है ठीक है तो ये negative sentence है negative में केवल हम much का use करता है little और a little positive sentences में use होता है हमेशा याद रखना little or a little no doubt कि भाई uncountable ना उनके साथ use होत एक बात याद रखने लाइक ये है कि उन्ही uncountable noun के साथ use होगा जहाँ पर positive sentence हो ये negative sentence है negative है तो इसलिए है much का use करेंगे ठीक है चालो question number 21 की बात करते है question number 21 क्या कहता है question number 21 कहता है कि I'm taking driving lessons now मतलब मैं अभी गाड़ी चलाना सीख रहा हूँ hopefully fully आसा है क्या आसा है कि I dash my driving test by number मैं आसा है ये मुझे कि मैं number तक अपना driving test दे चुका हूँगा मैं ये काम कर चुका हूँगा मतलब complete कर चुका हूँगा ठीक है तो मैं जब tense पढ़ा रहा था आपको तो मैंने बताया था कि भाई जिस भी tense के last में चुका हूँ चुका होंगा चुका होंगे ये आए तो ये कॉन से टेंस होता है ये future perfect होता है क्या होता है future perfect मेरी जान और future perfect में add sorry will have का use होता है अब देखो will have किसमें use हुआ है बिलकुल will have तो इसमें use हुआ है तो ये हो गया हमारा correct option 21 का कॉंस option सही है C वाला option सही है क्यों क्योंकि देखो यहाँ पर इसका मतलब क्या निकल रहा है कि भाई मैं number तक अपना driving test कर चुका होंगा यह काम number आते आते में खतम कर चुका होंगा ना तो future का perfect tense है इसलिए future perfect का helping verb होता है will have plus verb की third form यानि will have taken हमारा बिल्कुल सही होने वाला है now हम करेंगे question number 22 और question number 22 को करनी के लिए आपको reported speech आना जरूरी है आपको direct से indirect में बदलना आना चाहिए अगर नहीं भी आता ना तो मेरे trick को use करो देखो हम कितने आसानी से कर लेंगे ठीक है सुनीता asked when cut बिल्कुल सही है क्यूंकि question पूछा गया इसलिए asked का use करेंगे देखो किसमें इसमें और इसमें तो यह दोनों तो बिल्कुल गलत हो गया देख रहे हो, कैसे हम देख रहें? हम देख रहेंगी अंदर question है हमने asked का use किया चारो option में देखा इन में से आग्ष्ट किसमे है तो दो में नहीं है तो दो तो पहले ही cut हो गया अब option हमारा केवल इन ही दोनों में से एक सही होगा ठीक अब आगे बढ़ते हैं comma inverted comma हट जाएगा बिल्कुल हट जाएगा यहाँ पर कुछ use नहीं होगा सुनीता asked when cut how much how much अब देखो आगे एक चीज आपको पता होना चाहिए कि भाई direct speech में अगर कोई question use हुआ है तो वो indirect speech में answer में convert हो जाता है हम उसे as a answer लिखते हैं ठीक है अब answer बनाने के लिए किसी question को तुम्हें क्या करना पड़ेगा बस helping verb को subject के पीछे भेज़ दो ठीक है चलो करते हैं क्या है सुनीता asked when cut how much the rent for your flat पहले आजाएगा अब देखो योर है तो योर हमारा क्या है ये second person है ये when cut के according change होगा और when cut क्या है लड़का है इसलिए his का use करेंगे हम ठीक है how much the rent for his flat अब last में हम इज का जो helping verb है वो use करेंगे इज हमारा convert हो जाता है किसमें was में पता होना चाहिए आपको ठीक है तो हमारा correct क्या हो गया how much the rent for his flat was how much ये गलत है how much the rent for his flat was यहाँ पर नहीं है यहाँ पर was पहले use कर दिया है तो ये तो गलत हो गया ये भी गलत है ये भी गलत है तो सही क्या हुआ सुनीता आग जुगनकट how much the rent for his flat was got it समझ में आया है बिल्कुल चालो question number 23 oh again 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 reported speech का question है और ये भी हम tricks से करेंगे सबसे पहले देख लो said है said बदलता नहीं है said का said ही रहता है तो told भी नहीं होगा informed भी नहीं होगा says भी नहीं होगा बचा क्या said अपन को तो change करने की भी जरूरत नहीं पड़ी boss केवल d वाला option हमारा correct है ठीक है क्यों क्योंकि said change नहीं होता ये आपको पता है हमारा say जो है वो say लिखा जाता है ठीक है says हमारा says लिखा जाता है ठीक है said हमारा said ही लिखा जाता है change नहीं होता ये तीनों क्या होते change नहीं होते बाकी अगर say to लिखा है तो tell में change हो जाता है says to tells में change हो जाता है said to told में change हो जाता है लेकिन यहाँ पर अकेला said है जो change नहीं होता तो develop option बिल्कुल correct होगा मेरे भाई I think हमने कितने questions कर लिए 23, 22, 21, 4, 5 कर लिए 6 मैं से 5 ही तो करना था कर लिया आपने तो भाई grammar portion इस तरीके से होता है question number 24 आप अपने से कर ले न writing section क्या बात है CBSC ने न इस बार तो writing section का हुलिया ही बदल दिया भाई, पिछले कई सालों से ऐसा writing section का pattern मैंने तो नहीं देखा तुमने देखा हो तो comment में बता न मुझे इसमें क्या करना है आपको इस बार के writing section में न अगर लेटर दिया है तो लेटर लिखना नहीं है बलकि उस लेटर को कैसे लिखोगे वो आपको multiple choice question में answer करना है, जी हाँ करने में बहुत मज़ा आएगा, कैसे, देखते हैं आपको 6 question दिये गए है करना केवल 5 है, मतलब 6 multiple choice questions है, आपको केवल 5 करना है उसमें से आप एक छोड़ सकते हो question क्या है, question ये है कि तुम्हारा नाम देवासरी है, तुम सिली गुडी आसाम में रहते हो, तुम्हें एक लेटर लिखना है, नेशनल डेली पर जाने के लिए, इस problem के बारे में आपको एडिटर आफ नेशनल डेली को बताना है, ठीक है चालो, अब लेटर लिखते हैं हम लेटर लिखते ही, हमें सबसे पहले क्या चाहिए, सबसे पहले हम question number 25 को करेंगे, क्या है कह रहा है कि भाई, select the option with relevant aspects that Devashree should select for his letter, Devashree जब लेटर को लिखना सुरू करेगा तो उसे कौन से कौन सी चीज की जरूरत है क्या उसे लेटर, newspaper का नाम लिखना जरूरी है, बिलकुल भाई हम लिखते हैं न, to the editor national daily, ठीक है हम लिखते हैं न, जब हम लेटर actual में लिखते हैं ऐसे ही तो लिखते हैं न, to the editor editor कौन से newspaper का है तो newspaper का नाम लिखना जरूरी है तो newspaper name सबसे पहला attached proof of the newspaper subscription नहीं, आपने newspaper का subscription लिया है, नहीं लिया है, कोई matter नहीं करता, तो दूसरा वाला तो होगा नहीं देवासरी address, जी हां ये है हमारा formal letter और formal letter में sender's address mention किया जाता है, तो भाई डेवासरी को newspaper का नाम और अपना address और क्या formal tone, formal letter लिख रहे हैं, तो भाई तुम्हारा जो language होना चाहिए, वो भी formal होना चाहिए, तो भाई तीन चीजे चाहिए डेवासरी को, क्या-क्या, newspaper का नाम, दूसरा देवासरी's address, मतलब sender's address और तीसरा formal tone, यानि 1, 3, और 4, 1, 3 and 4, ये D वाला option हमारा बिल्कुल correct है, देख रहे हो, आप लेटर लिख भी नहीं रहे हो लेकिन feeling पूरी लिखने वाली आ रही है आ रही है कि नहीं आ रही, बिल्कुल आ रही है मेरे भाई, चालो, question number 26 की बात करते है, question number 26 पूछ रहा है कि select the appropriate subject of this letter आपको letter लिखना है, आपको पता है कि इस बारे में लिखना है, कि भाई जो differently able people है, जो विकलांग लोग है, उनको tourist places में बहुत जादा आसोबिदा होती है, इसलिए आपको letter लिखना है, तो इस letter का subject क्या होना चाहिए, drawing attention to a differently able people नहीं, हमें विकलांग लोगों की तरफ ध्यान नहीं खीचना है, हमें tourist places की तरफ ध्यान खीचना है जो विकलांग लोगों के लिए सही नहीं है, वहाँ पर विकलांग लोगों को काफी दिक्कत होती है, तो पहला तो होगा नहीं दूसरा, the differently abled neglected or misunderstood, देगो भाई subject कभी भी question में मत लिखना तो यह दूसरा वाला भी नहीं होगा, तीसरा tourist places are an inconvenience यह क्या है, यह तो गलत English लिख दी है भाई, CBSC वालोंने, tourist places are an inconvenience, मतलब tourist places, असो विधा हैं यह भी नहीं होगा, तीसरा वाला, चौथा हो सकता है कि, inconvenience faced by the differently abled at tourist spots यह हमारा correct subject है, जो हम इस letter के लिख सकते हैं, क्या लिखोगी तुम जब इस letter को तुम्हें सचमुच में लिखना हुआ तो तुमारा subject क्या होगा inconvenience faced by the differently abled people at tourist spots ठीक है, समझ में है, 26 भी समझ में आ गया बलकुल आ गया, चलो, 27 question number 27 के तरफ बढ़ते हैं which option should devasri select to elaborate on the difficulties faced by the differently abled people कह रहाएगी भाई, devasri जब later लिखेगा, तो वो कौन से कौन से दिक्कत के बारे में बताएगा कि विकलांग लोगों को tourist places पर क्या-क्या दिक्कत होती है क्या wheelchair को चलाने के लिए कोई road नहीं है, हाँ, ये तो सही है toilets unclean है, इससे क्या मतलब है, इससे तो दोनों लोगों को फरक पड़ता है, जो विकलांग है, नहीं है, इससे तो दोनों को problem होती है तो A वाला तो बिल्कुल नहीं होगा B देखते है, unsuitable visiting timing इससे भी कोई फरक नहीं पड़ता है विकलांग हो, तो इससे क्या फरक पड़ेगा कि कौन से timing में जा रहे हो ठीक है, तो ये भी नहीं होगा, B वाला भी नहीं होगा, C होगा क्या, absence of ramp ये तो सही है, ठीक है मतलब wheelchair चलाने के लिए कोई road नहीं है, ठीक है, ये तुम लिख सकते हो tourist guide जो है, वो untrained है, मतलब वो sign language जो विकलांगों को समझ में आती है वो language नहीं जानते है, भी हाँ ये भी हमारा हो सकता है lack of Braille script, Braille system चालते हो जो केवल विकलांग लोगों को पढ़ने लिखनी के लिए जो एक अलग system बनाया गया है, जिसको sir Braille ने invent किया था, ठीक है, तो Braille script भी नहीं होती है tourist places पर, हाँ, ये तीनों का use कर सकते हो तुम, unclean toilets, क्या फरक पड़ता है, देवासरी क्यूं बताएगा कि भाई, tourist places पर toilet गंदे होते हैं, इस वज़े से विकलांग लोग नहीं जाते हैं भाई, tourist places पर toilet गंदे होते हैं इससे जो विकलांग है, जो विकलांग नहीं है, दोनों को फरक पड़ता है न, तो A, B, C, ये बिलकुल नहीं होगा क्या होगा हमारा, sorry A, B और D नहीं होगा, correct option होगा हमारा, C, समझ में आया, C is our correct option let's move to the next question, question number 28, ओ हो, ये तो बड़ा है तो हम एक question तो छोड़ सकते हैं, की नीच है, मैंसे 5 ही तो करना है न, अगला दो कर देते हैं, चलो, question number 29 की बात करते हैं, question number 29 क्या के रहा है select the option that correctly justifies the choice of the concluding portion of this letter जब आप इस letter को लिखना बंद कर रहे हो मतलब, जब आप letter को लिखना खतम कर रहे हो तो आप कौन सी line लिख सकते हो I expect the authorities to take actions on this issue please post my thoughts in your newspaper, देखो भीया आप ना कभी भी formal letter लिख रहे हो तो वहाँ पर आपको formal language use करनी होती है, please हमारा formal language नहीं है please हमारा informal language है आप कभी भी किसी officer को later लिख रहे हो ना, तो please तो बिल्कुल मत लिखना ठीक है, तो हमारा a वाला तो हो गया नहीं कौन सा सही option है, to वाला yes to option a, नहीं no to option one, नहीं yes to option two, जी हाँ option number two हमारा सही है, क्यों क्योंकि option number two में हमने क्या किया है politely लोगों से क्या किया, polite expectation किया है, मतलब ये कह रहा है कि मैं आसा करता हूँ कि ये आपकी newspaper में छपे ये जो मेरा later है, और इस issue के लिए जितनी भी government है, public है, support करे इस बात के लिए, ठीक है, तो हमारा second वाला option बिल्कुल correct होगा, ये हमारा concluding line हो सकता है आपको पढ़कर ही लग जाएगा कि उपर वाला नहीं, बलकि नीचे वाला जादा अच्छा है ठीक है, चलो, third question की बात करते है this is the last question of writing section select the option that completes the concluding line appropriately, कह रहाए कि भाई, इस line को complete करना है जब आप later को last में एकदम खतम कर रहे हो, तो आप कौन सी line लिखोगे I hope that my later will, what, मैं आसा करता हूँ कि जो मेरा पत्र है, वो क्या करेगा help, spread, awareness about the issue, इस issue के बारे में लोगों को जागरित करेगा हो सकता है, lead to action against all authorities, गलत ठीक है, इस letter को लिखने का कोई भी ऐसा उदेश से नहीं है, कि किसी के खिलाफ कोई कारेवाही की जाए ठीक है, C, improve circulation of the national daily, newspaper बटे ना बटे, क्या मतलब है देवासरी को result in positive reviews by the readers, क्या मतलब है, इससे हमारा यह वाला बिल्कुल सही होगा, कि भाई मैं आसा करता हूँ कि यह जो मेरा letter है, वो logo तक पहुचेगा और logo को जागरू करेगा उन्हें aware करेगा ठीक है, so this is the whole writing section और यह पूरा paper हमारा इहे पर complete होता है, जो literature का answer है, आपको क्या करेगा यह नीचे description box में marking scheme मैंने दे रखी है, तो literature का answer आप वहाँ से देख सकते हो, क्योंकि literature को करने का कोई trick नहीं होता, so this is all about this particular video मेरी चान, कैसा लगा class 10, यह sample question paper solve करके, अगर video अच्छी लगी हो, तो video को share करना, और ऐसे ही मैं 2-3 और sample paper, जो मेरे द्वारा बनाया गया है, unofficial है लेकिन accurate है, वो मैं आपको जल्दी देऊंगा, इसी चानल पर सो बने रही है हमारे चानल पर, मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब दक के लिए शर्श्रियाकाल नहीं